नमस्ते, मेरा नाम Saurabh Dwivedi है, आप The Lallantop देख रहे हैं और चूंकि आप The Lallantop देखते रहते हैं इसलिए आपको पता है कि हम और हमारे कुछ रिपोर्टर साथी इन दिनों बंगाल की चुनावी यात्रा पर हैं। और भी राज्यों की थी पर वहाँ पर निपट गए। अब सबका फोकस, चाहे वो राजनीतिक दल हो, चाहे जनता हो और चाहे पत्रकार हो, बंगाल पर है। बंगाल में हमारी मुलाकात होती है नरेंद्र मोदी सरकार में कैबिनेट मंत्री, जिनके पास पेट्रोलियम, नेचुरल गैस और स्टील का प्रभार है, dharmendra pradhan जी से। तो हमने इनसे गुजारिश की कि आप हमसे बात करिए चुनावी रणनीति पर, और धर्मेंद्र जी राज़ी भी हो गए। बहुत बहुत धन्यवाद आपका। पॉलिटिक्स में बतियाएंगे, है ना, बंगाल पे, देश पर। मैं आज सुबह जब आ रहा था तो मैंने खबर देखी कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने एक किताब के हिंदी संस्करण का विमोचन किया और वो किताब ओडिशा के जो पहले प्रधानमंत्री का पद होता था आज़ादी से पहले राज्य में और फिर मुख्यमंत्री हरे कृष्ण महताब जी की जीवनी है। चूंकि मैं किताब वाला कार्यक्रम करता हूं और मेरी बड़ी दिलचस्पी है, तो सबसे पहले तो मुझे आप उस किताब और उस व्यक्तित्व के बारे में बता दीजिए।
कल माननीय प्रधानमंत्री जी ने डॉक्टर हरे कृष्ण महताब जी की द्वारा लिखी गई उड़ीसा इतिहास की किताब की उन्होंने कल हिंदी संस्करण की विमोचन किया। 1948 में वो किताब लिखी गई थी, जब डॉक्टर महताब 1942 से 1945 तक महाराष्ट्र की अहमदनगर की जेल में रहे, तब उनकी उस कारावास के समय में उनके मन में आया कि देश आज़ादी थोड़े दिनों में हासिल करने वाला है और हमारी राज्य की उड़ीसा तब तक एक भाषा के आधार पे 1936 में एक अलग राज्य की भी दर्जा प्राप्त कर लिया था। तो उस राज्य की एक हजारों सालों की जो इतिहास है, गौरव गाथा है, उसको एक लिखनी चाहिए। उन्होंने उस समय में उड़िया और अंग्रेजी में लिखा था। 73 साल हो गया उसकी उड़ीसा में कोई हिंदी में उड़ीसा इतिहास नहीं था। तो Mahtab foundation, doctor Hare Krishna Mahtab foundation, जिनकी आजकल संचालक कटक की एमपी आदरणीय भर्तृहरि महताब जी हैं, उनको हम लोगों ने अनुरोध किया था कि उसकी आप हिंदी संस्करण करें। इस कोरोना के दौरान एक उड़ीसा में रहने वाले एक प्रख्यात हिंदी साहित्यकार डॉक्टर शंकरलाल पुरोहित जी ने उसको अनुवाद किया। कल प्रधानमंत्री जी ने समय दिया ऐसे ही एक महत्वपूर्ण साहित्य का सार्वजनिक लोकार्पण करना। कल प्रधानमंत्री जी उसी पे आके उड़ीसा की गौरव गाथा और विशेष करके डॉक्टर हरे कृष्ण महताब, डॉक्टर हरे कृष्ण महताब इस कलकत्ता शहर से बहुत अच्छे से जुड़े थे।
पड़ोस की जिले की वो बालेश्वर, बंगाल की जो मिदनापुर इलाका है उसकी पड़ोस में बालेश्वर जिला होता था, उस अभी तो दो अलग भी जिला हो गया है। बालेश्वर की जो भद्रक इलाका था वहीं से डॉक्टर महताब आते थे। पढ़ाई के बाद आज़ादी की लड़ाई में वो सक्रिय भूमिका निभाए। उड़ीसा में कांग्रेस इकाई का वो नेतृत्व भी किए, सीडब्ल्यूसी में रहे। महात्मा गांधी जी, नेताजी सुभाष चंद्र बोस, सरदार वल्लभ भाई पटेल, पंडित नेहरू जी, इन सभी के निकट रहे। जैसे आपने सही कहा, उन्होंने जो पहला जो आज़ादी के तुरंत बाद बाद जो प्रशासनिक इकाई बनी उड़ीसा की, उसकी मुख्यमंत्री की भूमिका में रहे। बाद में केंद्र में उद्योग विभाग के मंत्री भी रहे, महाराष्ट्र की गवर्नर भी रहे, फिर आके उड़ीसा के पाँच साल मुख्यमंत्री रहे। और उड़ीसा की जो आज रूप है, उस रूप को उसकी सपना दिखना और उसको क्रियान्वयन करना आज़ादी की पहले और आज़ादी के बाद महताब जी की बहुत बड़ा भूमिका रहा है। और, और एक विशेषता महताब जी में रही, जब सरदार पटेल ने प्रिंसली स्टेट को, राज राजौड़े को भारत की गणतंत्र में मिलाने का मुहिम छेड़ी, एकीकरण हुआ, टेरिटोरियल इंटीग्रिटी की बात आई, डॉक्टर महताब पटेल जी के साथ मिलके देश में पहला एकीकरण जो हुई वो उन्हीं के गृह जिला बालेश्वर में एक नीलगिरी प्रिंसली स्टेट था। वो राज्य एकीकरण में जो अभी समाप्त हुआ, भारत के साथ संपूर्ण विलय 370 धारा उठने के बाद हुई, उसकी जो श्रीगणेश हुई थी वो उड़ीसा से हुई थी। उस समय के राष्ट्रीय नेतृत्व के हिस्से में रहते हुए डॉक्टर महताब ने उनको शुरू किया था। ऐसे डॉक्टर महताब की लिखी हुई, प्रधानमंत्री जी ने कल सही कहा, डॉक्टर महताब इतिहास को बनाए, इतिहास की साक्षी रहे और उस इतिहास को खुद भी लिखा। और मेरे लिए तो बड़ा सौभाग्य की बात है, 73 ईयर तक उड़ीसा की इतिहास हिंदी में नहीं था। देश की राष्ट्रभाषा है और देश की सबसे बड़ी आबादी हिंदी ही पढ़ता है। उस, उस हिंदी में उड़ीसा की वीर गाथा, गौरव गाथा, वास्तुशास्त्र, सामाजिक जीवन, महाप्रभु जगन्नाथ जी की आदि कथा, ये सब उस इतिहास में है। कल प्रधानमंत्री जी ने उसको लोकार्पण किया।
मंत्री जी एक बात बताइए, मेरे लिए ये एक डेमोक्रेसी का बड़ा खूबसूरत नज़ारा था। एक नेता जो स्वतंत्रता संग्राम सेनानी था और कांग्रेस का लीडर था, एक प्रधानमंत्री जो बीजेपी का लीडर है, और उन नेताजी का बेटा जो आपकी एक और विपक्षी पार्टी बीजेडी से सांसद है, भर्तृहरि महताब। हम लोग इसी राजनीतिक शिष्टाचार की कहानियां सुन के बड़े हुए हैं कि जहां पर एक तरफ हीरेन मुखर्जी खड़े होते थे लेफ्ट को रिप्रेजेंट करने के लिए और एक तरफ अटल बिहारी वाजपेयी खड़े होते थे जनसंघ को रिप्रेजेंट करने के लिए, और फिर लोहिया जी या और दूसरे नेता खड़े होते थे और एक तरफ कांग्रेस होती थी। लेकिन बंगाल के चुनाव के कंटेक्स्ट में मैं देखता हूँ कि वो एक जो पॉलिटिकल शिष्टाचार है सब पार्टियों की तरफ से बिल्कुल सिरे से गायब दिखता है। तो जनता हमसे ये पूछती है कि भाई these politicians they claim to represent us, be it BJP, TMC, Congress, left, लेकिन ये सार्वजनिक मंचों पर इनकी जो भाषा है, इनका व्यवहार है, खास तौर पे बंगाल के पॉलिटिकल वायलेंस के कंटेक्स्ट में, मतलब सर हम लोग इतने बरसों से इलेक्शन कवर कर रहे हैं, we never felt कि हमें इतना अलर्ट रहना होगा गांव में कि हम एक पार्टी के समर्थकों से बात कर रहे हैं तो दूसरे घेर लेते हैं, दूसरे से बात कर रहे हैं तो पहले से कर रहे हैं। और एक दर्शक ही पूछते हैं बार बार कि ये इतना नेचुरल क्यों हो गया है पॉलिटिकल वायलेंस, कोई पॉलिटिकल शिष्टाचार नहीं, जो अपोनेंट है वो दुश्मन दिख रहा है।
देखिए, बंगाल में कभी-कभी मैं जब 2004 में लोकसभा में आया, मैं ये प्रश्न मैं दे दो मित्रों को पूछा था।
अच्छा,
वो दो मित्रों के नाम भी मैंने कहता हूँ आपको, सेंट्रल हॉल में दोनों सीपीएम के थे बड़े नेता।
सेंट्रल हॉल में जी, अच्छा,
एक हमारे सुरेश कुरूप जी होते थे, तब बंगाल केरल से सीपीएम की अभी भी शायद सरकार में वहाँ मंत्री है, वो एमपी होते थे वहाँ। हमारी व्यक्तिगत मित्रता उनसे खूब रही, कई चीज़ उनसे सीखने को मिलता था। बाद में उस राज्य में मेरे एक अन्य ने बहुत बढ़िया मित्र रहे, एक राजीव, हमसे भी उम्र में छोटे होंगे, उनकी पार्टी ने उनको राज्यसभा भेजा। लेकिन राजीव सीपीएम की सदस्य होने के बावजूद हमारी व्यक्तिगत मित्रता और उनकी जो विद्वता रही राज्यसभा में विषय रखते हुए बड़ा प्रभावित होता था। दूसरे ओर जो 2004 में मैंने सुरेश जी को पूछा कि सुरेश जी ये बताओ, सीपीएम की दो थ्योरी कैसे है? आपसे तो हमारा मित्रता हो पाती है, आप सभी से हमारा बड़ा प्रेम है, ठीक है, हम अपना वैचारिक विषय अलग रखते हैं, लेकिन बंगाल के जो सीपीएम के मित्र हैं उनसे बात ही नहीं कर सकते हैं, वो एकदम अलग मिजाज पे चले जाते हैं, राजनीतिक प्रतिद्वंदी को दुश्मन मानते हैं ये मेरा अनुभव तब से एक हुई थी।
हम्म, हम्म।
और मैं तो बंगाल की सामाजिक जीवन, हम उड़ीसा के हैं, बंगाल आते रहते हैं। कलकत्ता हम लोगों के एक समय में सबसे बड़ा उड़िया आबादी वाला शहर हम कहते थे उड़ीसा से बाहर। और मैं बंगाल की चुनाव को एक राजनीतिक सामाजिक कार्यकर्ता के नाते में अस्सी दशक से मैं समझने के लिए, देखने के लिए आता हूं।
अच्छा। मतलब उस दौर से जब यहाँ लेफ्ट अपने आप को मजबूत कर रहा था और वो जमीन रिडिस्ट्रीब्यूशन वो सब चीज़।
मैं जब विद्यार्थी था, जब मजबूत था, जब मजबूत था 84, 89, 90 सारे चुनाव में समझने के लिए भी बंगाल एकदम कॉलेज में हम लोग होते थे, लेकिन आते थे समझने के लिए। ये जो बंगाल की राजनीति में प्रतिद्वंदी को शत्रु मानना, ये निकट की है। अभी अभी ये ज्यादा हो गया है आदरणीय ममता दीदी के कारण। उनकी जो स्वभाव है, इसीलिए कभी प्रधानमंत्री जी ने उनको एक सहज करने के लिए कहा कि दीदी, बंगाल की दही इतनी मिष्टी है, बंगाल कोई आए मिष्टी दही बिना खाए सत्कार पूरा नहीं होता है, आप इतना तीखा क्यों हो?
जी।
ये जो अभी इन दिनों में ये अच्छा नहीं है, लेकिन इन दिनों में जो अति कटुता, अति कटुता वाला सार्वजनिक मंच से इस कटुता को स्थापित करना, ये ममता दीदी जी के वहां से ज्यादा हुई है। देखो, आलोचना कटाक्ष एक अलग विषय है, कटुता एक अलग विषय। कटुता ये दीदी के कारण और दीदी के साथ उस समय से लेफ्ट के कारण और लेफ्ट बाकी प्रतिद्वंदियों के साथ जो व्यवहार हुई है, ये दुर्भाग्य से बंगाल की सामाजिक जीवन ऐसा नहीं है, लेकिन बंगाल की राजनीति में एक विशेष संस्कृति बन गया है और जो जिम्मेदारी में रहेगा, जो दायित्व में रहेगा, उसको उस गलतफहमी को दूर करने का ज्यादा जिम्मेदारी है। जिस पेड़ में फल है उस पेड़ को नीचा होना है, तब जाके बाकी पेड़ उससे सीखेंगे। ये नहीं होनी चाहिए, लेकिन हो रहा है।
लेकिन धर्मेंद्र जी, आपके जो राजनीतिक प्रतिद्वंदी हैं, लेफ्ट के हों या ख़ास तौर पर इस चुनाव के संदर्भ में कहें तो टीएमसी वाले, वो कहते हैं कि भारतीय जनता पार्टी शुचिता का दावा करती है, लेकिन वो भी यही कर रही है। जैसे इलेक्शन कमीशन ने शुभेंदु अधिकारी को नोटिस भेजा मिनी पाकिस्तान वाले रिमार्क पर, सीएपीएफ को लेके लगातार टीएमसी कह रही है, आपकी राज्यसभा में ही आपसे मुलाकात होती रहती है कि उनकी सुखेंदु शेखर रॉय वो बोले कि पैरामिलिट्री को खुलेआम इंस्ट्रक्शन दिए जा रहे हैं। तो आप किस तरह से रिएक्ट करते हैं इन पॉलिटिकल इल्ज़ामों?
देखो, दो विषय अलग अलग है। मैंने कहा कि कटाक्ष और कटुता दो अलग विषय है।
शुभेंदु जी के ऊपर जो चुनाव आयोग ने नोटिस दिया तो राजनीतिक टिप्पणी पे दिया है, वो उनका उत्तर भी दिए हैं। लेकिन सार्वजनिक मंच पे हमने उन्होंने तो पॉलिटिकल मंतव्य दिया। ऐसे हमारी पॉलिटिकल पार्टी के ऊपर भी लोगों की पॉलिटिकल मंतव्य आता है, उसमें क्या असुविधा है। लेकिन इन दिनों में बंगाल के चुनाव में जो दो स्टेटमेंट, मैं अन्य किसी का नहीं कहता हूं, आदरणीय ममता दीदी के बारे में कहता हूं, दीदी कही सेंट्रल पैरामिलिट्री फोर्स को आक्रमण करो, महिलाओं को उसका ही आक्रमण करो, ये बहुत गलत बात है। संविधान पद में बैठ के आप 2011 में क्या सेंट्रल फोर्सेस आपकी लिए निरपक्ष चुनाव नहीं किए थे? आपके खिलाफ क्यों गए हो, क्यों जाएंगे? चुनाव आयोग आपको जिताता है, आप जीतते हो तो चुनाव आयोग निष्पक्ष है। जनता सब कट जाते हो, हारते हो तो चुनाव आयोग पक्षपातिता करता है, सीएपीएफ को गाली देते हो, ये गलत बात है। दूसरी ओर इस बार ममता जी ने सारे हद को पार किया। एक समुदाय वर्ग को हमें पूरा वोट दो, आप ही कोई वोट हमको चाहिए, ये संविधान पद में बैठे हुए लोगों को नहीं कहनी चाहिए। सामाजिक जीवन में ऐसे भाषा का नहीं यूज करनी चाहिए, वो कर रहे हैं। इसलिए ये मैंने कहा कि जो जिम्मेदारी में है वो सबसे ज्यादा जिम्मे उत्तरदायित्व तो उनका है। इस बार राजनीतिक भाषा को बंगाल के चुनाव में खराब करने की प्रमुख जिम्मेदारी दीदी, उनकी भतीजे और उनकी पार्टी की है।
ये मेरे लिए सोचना बड़ा दिलचस्प होता है as a student of politics की पॉलिटिक्स खासतौर पर इलेक्शन के इतर, जैसे ममता बनर्जी जी एनडीए का हिस्सा रही तो हम लोग वो पॉलिटिकल एनेक्डोट सुनते रहते हैं कि वो हर दूसरे दिन नाराज़ हो जाती थी तो वाजपेयी साहब इधर आ गए, उनके घर चले गए कि आपकी लड़की बहुत परेशान करती है, या जैसे मोदी जी ने भी जिक्र किया कि दीदी हमारे लिए कुर्ते भिजवाती हैं। तो आपका पर्सनल एक्सपीरियंस, आप ममता बनर्जी से कई बार मिले होंगे और आप कह रहे हैं कि मैं पहले भी आता रहा, आपका पर्सनल एक्सपीरियंस कैसा रहा, क्या ट्रांसफॉर्मेशन देखा उन्होंने?
देखिए, दीदी 2004 में अकेली लोकसभा जीत के गई एनडीए के हिस्से से, तब यहाँ लेफ्ट खूब जीत के गए थे।
वो 2004 में एनडीए का हिस्सा नहीं थे
क्या? हाँ, ना, 2004 में मैं आपको बता रहा हूँ, 2006 में हो गई लोक, 2006 की जो विधानसभा हुई उसके बाद हो गई, वॉकआउट किया
क्योंकि वो जी वॉकआउट किया, क्योंकि इस्तीफा उन्होंने 2002 या 3 में भी एक बार दिया था।
दे के फिर आई, फिर हम लोग त्रिपुरा की चुनाव इकट्ठा लड़े।
मुकुल राय जी त्रिपुरा के टीएमसी के इंचार्ज होते थे, मैं पार्टी की ओर से इंचार्ज होता था त्रिपुरा की 2003 के चुनाव में, इसीलिए तब फिर दीदी से हमारी एक भेंट मुलाकात वहीं से शुरू होती है।
जी। जी।
तो 2004 में वो एमपी बन के जाती है, मैं भी एक नया एमपी बन के वहाँ पहुँचता हूँ।
आप फर्स्ट टाइम एमपी बनते हैं।
तो मैं दीदी के पीछे सीट में बैठता था।
अच्छा।
दीदी अकेली जब लेफ्टिस्टों के साथ लड़ते थे, कांग्रेस के साथ लड़ते थे, तो मैं दीदी के साथ प्रजातांत्रिक मूल्य बंगाल में बरकरार रहे दीदी की लड़ाई में उनके साथ होता था।
हम्म।
फिर जो नंदीग्राम की बहुत चर्चित नंदीग्राम की बात आया, नंदीग्राम में जब तब दीदी हमसे एनडीए छोड़ के बाहर जाने वाली थी, जा रही थी, इस फेज था, लेकिन नंदीग्राम की लड़ाई में बीजेपी में भी था, बीजेपी भी था। एक बार दीदी यहाँ कोई अस्वस्थ होके कोई एक हॉस्पिटल में शहर में थी, आदरणीय स्वर्गीय सुषमा जी के साथ हम लोग आए थे। फिर हम लोगों को नंदीग्राम जाना था, हम दीदी के साथ मिलके, दीदी ने वहीं से हम लोगों को कहा कि वहाँ शुभेंदु अधिकारी है, हमारी पार्टी का कार्यकर्ता, मेरा छोटा भाई, तो आप उसको मिलिए, वो सारा आपको घुमाएगा नंदीग्राम की जो पीड़ित इलाका है, फायरिंग तब हो चुका था। हम वहीं से दीदी को जानते हैं, दीदी के साथ लोकसभा में भी रहे। बाद में जब मैं केंद्रीय सरकार की भूमिका में रहा तब भी मैं दीदी को यहाँ बंगाल के विकास के कामों को लेके मिलने के लिए आई। देखो, व्यक्तिगत संपर्क तो एक अलग विषय है, दीदी के साथ वो है, रहेगा, आगे भी रहनी चाहिए, लेकिन मूल विषय बंगाल की विकास, बंगाल की तरक्की। दस साल उनको जिम्मेदारी मिला, बंगाल की जनता ने उनको दस साल भरोसा किया, दो दो बार बहुत बड़े बड़े मतों से उनको जिताया, और दस साल लंबे समय होता है। जिन्होंने चौंतीस साल में नहीं किया बंगाल उसको भुगता, उससे और आगे खराब ये पिछले दस साल में हुई है। दीदी आज बंगाल की दिशाहीनता की, अपार संभावना के राज्य बंगाल की युवाओं की, महिलाओं की, गरीबों की आकांक्षा को पीछे ले जाने के लिए प्रमुख जिम्मेवार है। इसलिए इस चुनाव में एक बहुत बड़ा उत्तर बंगाल की जनता दे रहा है।
आपने अपने लिए धर्मेंद्र जी एक शब्द इस्तेमाल किया कि मैं राजनीति के कार्यकर्ता के तौर पर पिछले चार दशक से यहाँ आ रहा हूँ। एक चुनाव परिणाम जो भी रहे दो मई को, बीजेपी का दावा है कि वो जीत रही है, टीएमसी का दावा है वो जीत रही है, पर एक चीज़ बिना डाउट के कही जा सकती है कि बीजेपी एक बड़े पॉलिटिकल फोर्स के तौर पर 2019 के चुनाव में भी लोकसभा के हमने देखा 18 सीटें जीती और मेन कंटेंडर है अभी सत्ता की।
एक चार दशक का कार्यकाल आपका कार्यकर्ता के तौर पर, और अब ये चुनाव, आपको, ये हम पॉलिटिकल साइंटिस्टों से भी पूछते हैं, आपको क्या लगता है बीजेपी के राइज की फाइनली वजह क्या है इतनी बड़ी? क्योंकि जब हम जनसंघ का इतिहास देखते हैं तो डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी इसी ज़मीन से आते हैं, लेकिन उसके बाद एक लंबा गैप दिखता है जहां पर बंगाल में बीजेपी अपने पूर्ववर्ती अवतार में भी और मौजूदा अवतार में भी ज़मीन नहीं तलाश पाई। बल्कि कई लेफ्ट के लोग तो ये भी कहते हैं कि ये ममता बनर्जी ही थी जिन्होंने बंगाल में बीजेपी को शुरुआती ज़मीन मुहैया करवाई 98 ऑनवर्ड्स। इस तरीके से वो बात करते हैं जब वो ममता के भी दावे को खारिज कर रहे होते हैं। आपका ऑब्जर्वेशन क्या है, राइज ऑफ बीजेपी के पीछे क्या फैक्टर्स रहे?
देखिए, निश्चित रूप में मैं बंगाल को ऐसे मानता हूं कि भारत की जीवन प्रवाह में सदियों से बंगाल की एक नेतृत्व का भूमिका रही है। ना केवल राजनीति, ना केवल स्वतंत्रता संग्राम, कला, साहित्य, संस्कृति, परंपरा, इस सारे को लेकर जो हम सभ्यता कहते हैं, और बंगाल में एक यूनिकनेस में शुरू से ही मार्क करता हूं। एक वर्नाकुलर लैंग्वेज, एक प्रांतीय भाषा होने के बावजूद इनकी लेख में राष्ट्रवाद और महाभारतीयता जो भी सोचा है, जो भी वो स्वामी विवेकानंद जी को उठा के देखिए, नेताजी सुभाष चंद्र बोस को देखिए, नेताजी उड़ीसा में जन्मे लेकिन काम तो बंगाल से शुरू किया। योगी अरविंद, रविंद्रनाथ ठाकुर, बंकिम चंद्र चटर्जी, श्यामा प्रसाद मुखर्जी, ईश्वर चंद्र विद्यासागर, ये सारे नेतृत्व की विचार और प्रवास को देखिए, सारे महाभारतीयता है। ये बंगाल, ये बंगाल अपार संभावना की बंगाल है। निश्चित रूप में श्यामा प्रसाद जी के बाद, अचानक निधन के बाद हमारी जो एक्सपेक्टेड ग्रोथ हम लोगों की होनी चाहिए, जो देश के बाकी हिस्सा में हुई, वो नहीं हो पाई। लेकिन हमारे यहाँ की इकाई के कार्यकर्ता निरंतर लगे रहे। मैं जानता हूं, मैं भी उड़ीसा में उस दौर पे हम लोग गुजरे हैं जब पार्टी बहुत छोटे होता है लेकिन वैचारिक स्पष्ट होता है। अगर आप निरंतर काम करते जाओगे करते जाओगे, एक ना एक दिन समाज उसको आपको स्वीकार करता है। जो भी बंगाल में हो रहा है, जो पूर्वी भारत में हो रहा है, जो नॉर्थ ईस्ट में हो रहा है, पार्टी की इकाई थी, लेकिन एक समय में अटल जी की सरकार और अटल जी, आडवाणी जी, डॉक्टर जोशी की बड़ा नेतृत्व पार्टी को एक स्तर तक लेके गया। बाद में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी की नेतृत्व पिछले दशकों से लेके लगभग वो गुजरात की भले ही मुख्यमंत्री रहे, लेकिन मुख्यमंत्री रहते हुए भी उनकी एक राष्ट्रीय सोच, राष्ट्रीय नेतृत्व इस दशक से माने 2007 के चुनाव के बाद उभर चुका था। उसके फायदा हमको 14 के बाद प्रत्यक्ष मिल रहा है, 12-13 से प्रत्यक्ष मिलना शुरू हुआ। लेकिन उनकी नेतृत्व और पार्टी इकाई की प्रतिष्ठा, पार्टी इकाई की मूल ताकत, विचारनिष्ठ लोगों की समूह, बंगाल में जो राजनीति बनी, लेफ्ट की साम्राज्य खत्म हुई। ममता जी एक रिएक्शनरी फोर्स, अल्टरनेटिव राजनीति उन्होंने दिया, और दोनों की विफलता, अगर दोनों सफल होते तो शायद हमको ग्रोथ करना भी दिक्कत होता। लेफ्ट लंबा समय रहने के बाद भी बुनियादी व्यवस्था मुहैया नहीं हो पाया। ममता दीदी 10 साल रहने के बावजूद भी फेल होने के कारण, विफल होने के कारण जनता, और जैसे मैंने कहा कि बंगाल तो नए सोचने वाले प्रदेश है सब समय में, बंगाली सभ्यता तो महाभारतीयता सोचने वाला समाज है। वो समाज जब विकल्प ढूंढा, उनको आज लगा हाँ कौन दे सकता है, नरेंद्र मोदी जी दे सकते हैं, भारतीय जनता पार्टी दे सकता है, ये विचार समूह दे सकता है। इसीलिए एक समाज में मानसिकता थी, समाज एक चिंता करने वाला, क्रियाशील और एक वैकल्पिक सोच रखने वाला समाज है, स्थितावस्था में लंबे समय रहने वाला समाज नहीं है। ये दोनों चीज हमको मौका दिया बढ़ने का, इसीलिए आज हमारे ग्रोथ हो रहे हैं। हम निश्चित रूप में सिर्फ एक सत्ता परिवर्तन होगा ऐसा नहीं है। हम काली प्रधानमंत्री जी ने एक अच्छी बात कहा है, और ये काली नहीं कहा है, 2012-13 से वो निरंतर एक बात कह रहे हैं, भारत की पूर्वी हिस्सा जब तक पश्चिम और दक्षिण और उत्तर जैसे नहीं होगा तो भारत की एक स्वर्णिम स्थिति नहीं आएगी, विकसित भारत की कल्पना नहीं किया जा सकता है। जब भारत का एक स्वर्णयुग होती है, जब पूर्वी भारत उसकी नेतृत्व करता है, पूर्वी भारत यानी बंगाल, पूर्वी भारत यानी बिहार, झारखंड, पूर्वोत्तर राज्य, उड़ीसा, ये इलाका स्वाभाविक उसकी बेसिक एपी सेंटर है कलकत्ता। कलकत्ता में इस बार हमारी सरकार बनेगी, निश्चित रूप में उसकी पहला लाभ बंगाल की जनता को आएगी। मोदी जी की जो आज के दिनों में कल्याणकारी योजनाओं की पद्धति है, सबके साथ, सबकी विकास, सबकी विश्वास, ये पद्धति बंगाल ने स्वीकारा है। इसीलिए तो प्रधानमंत्री जी की विश्वसनीयता, लोकप्रियता इतनी है कि हमको आज यहाँ सरकार बनाने की स्थिति आ रही है। इसमें कोई दोहमत नहीं है। मोदी जी की ही ये नेतृत्व की और विश्वास की पराकाष्ठा है। पार्टी के कार्यकर्ता ने मेहनत किया है, लेकिन ग्राह्यता और एक्सेप्टेंस तो प्राइम मिनिस्टर की है।
तो ये विषय सिर्फ एक बंगाल के राजनीतिक परिवर्तन तक नहीं अटकेगी। भारत को आत्मनिर्भर बनाना, भारत को नई ऊंचाई तक ले जाना, भारत की बैलेंस डेवलपमेंट के लिए बंगाल और पूर्वी भारत की जो रोल है वो अभी यहीं से शुरू होगा।
तो पूर्वी भारत के रोल का जिक्र कर रहे हैं। मैं एक और मेरी क्यूरियोसिटी है कि आप लोगों को इलेक्शन के दौरान वर्क एलोकेशन किस तरह से होता है? जैसे आप कैबिनेट मंत्री हैं तो यहाँ पर किस तरह के दायित्व तो आपको, जनसंपर्क, प्रेस कॉन्फ्रेंस, क्योंकि आप तो आपका पुराना नाता भी रहा है इस जगह से।
देखिए, हम तो पार्टी के कार्यकर्ता हैं।
जी।
मैं चुनाव आ जाता तो मैं कोई मंत्री, कोई भूमिका, ये सब हायरार्की में मैं पहले भी कभी रहा नहीं, अभी भी नहीं रहता हूँ। मैं पार्टी के कार्यकर्ता हूँ। पार्टी की जो मूल काम है, स्वाभाविक चुनाव में सारे काम महत्वपूर्ण काम है। घर घर जाना, मिसिल निकालना, स्ट्रीट कॉर्नर मीटिंग को एड्रेस करना, ग्रुप मीटिंग को एड्रेस करना, पब्लिक मीटिंग को एड्रेस करना, उसको ऑर्गेनाइज करना, बूथ पैकेट बनाना, दीवार लिखन कराना, सारे कार्यकर्ताओं को काम पे लगाना। और मैं तो संगठनात्मक व्यक्ति हूं, भले ही मेरे को आज कुछ जनसंपर्क की भी भूमिका है, मैं बंगाली भाषा को ठीक से समझता हूं, कुछ भी बोल भी पाता हूं, इसके कारण मेरे कनेक्ट बन सकता है, लेकिन मैं एक पार्टी के कार्यकर्ता के नाते मेरे को कुछ विधानसभा की संचालन संचालन के काम दिया है, प्रदेश में कुछ ऑर्गेनाइजेशनल बैकअप की काम दिया है। इस सारे कार्यकर्ताओं से संपर्क करना, उनको मिलना, उनकी साथ मिलके काम करना, ये काम पे मैं लगा।
इससे पहले कि मैं आपके मंत्रालय से जुड़े दो तीन ज़रूरी सवाल पूछूं, एक आखिरी सवाल जो बंगाल की राजनीतिक परिदृश्य से सीधे जुड़ा है। आप ये दावा कर रहे हैं कि नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में और ममता बनर्जी के शासन के खिलाफ जो नाराज़गी है उसके चलते और तमाम विषयों के चलते आप सत्ता में आ रहे हैं। अगर हम ये इस कॉम्बिनेशन को मान लेते हैं कि बीजेपी सत्ता में आ रही है तो एक ऑब्जर्वर के तौर पे मुझे जो दो फौरी चुनौती दिखती हैं, एक तो ये है कि यहाँ का जो पॉलिटिकल कल्चर है जो लेफ्ट ने विकसित किया और ममता बनर्जी के ऊपर इल्ज़ाम है कि वो उसको अगले लेवल तक ले गई कि बिल्कुल पंचायत के लेवल तक, बिल्कुल जिसको हम लोग बॉटम लेवल कहते हैं, जो वेलफेयर स्कीम्स के एलोकेशन में पक्षपात या कट मनी, जो तमाम पॉलिटिकल कमेंटेटर्स यहाँ के जिसकी बात करते हैं, how will you fix that? एक चीज़ ये, और दूसरा कहा गया कि लेफ्ट का काडर बड़े पैमाने पर ममता के साथ गया 2011 में, जो डिसइल्यूजन था, वोटर भी गया, काडर भी गया, और धीमे धीमे इतना गया कि वो सारे लोग जो वो वहां कर रहे थे वो टीएमसी के साथ करने लगे। और वही चिंता बीजेपी के लिए जताई जा रही है कि टीएमसी का एक बड़ा काडर और लीडर आपके साथ आ रहा है, चाहे वो शुभेंदु अधिकारी हो, जितेंद्र हो, राजीव बनर्जी हो, एक लंबी फेहरिस्त है। तो बीजेपी अपने मूल डीएनए को कैसे बचाएगी जब टीएमसी के इतने सारे वर्कर और काडर आ रहे हैं या लेफ्ट के भी आ रहे हैं? तो ये तो हो सकता है कि फिर उसी तरह की चीज़ें रिपीट हो। आप कैसे चेक करेंगे इस चीज़ को?
देखो, तीन विषय आपने पूछा। एक तो विकास कैसे करेंगे, कटमनी के बिना कल्याणकारी योजना कैसे चलाएंगे। इसीलिए तो मोदी जी की के ऊपर विश्वास ज्यादा लोगों की बंगाल में बढ़ी है, पूर्वी भारत में बढ़ी है, देश में बढ़ी है। सौरभ जी, हमने प्रधानमंत्री स्वच्छ भारत मुहिम के तहत भारत की करोड़ों घरों में टॉयलेट पहुंचाया। ना कोई जात पूछा, कोई पात पूछा, कोई धर्म पूछा। जिनके घर में नहीं था, लिस्ट उठा के टेक्नोलॉजी को यूज करते उनको घर तक पहुंचाया। प्रधानमंत्री आवास योजना आज ढाई तीन करोड़ घर बन चुके हैं, हमने कोई भेदभाव नहीं किया। प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना में हमने आठ करोड़ एलपीजी कनेक्शन पहुंचाई और बंगाल जैसे प्रांतों में दलित, आदिवासी, माइनॉरिटी, गरीब सबसे उसकी बेनिफिशियरी है। कि कोई बीजेपी के आधार पे हमने कोई नहीं दिया, हमने बांटा। प्रधानमंत्री सौभाग्य योजना में बिजली पहुंची, हर घर में ज, नल में जल। ये कोई जात पात पे, धर्म पे नहीं पहुंच रहा है, पार्टी के आधार पे नहीं पहुंच रहा है। प्रधानमंत्री जी डिजिटल इंडिया की कल्पना की है, टेक्नोलॉजी को यूज करते हुए बेनिफिशियरी सिलेक्शन करना, पब्लिक डोमेन में रख देना, पारदर्शी कर देना, सब लोग उसको देख पाए, जान पाए, कोई उसको छेड़छाड़ नहीं कर पाए। एक दूसरी ओर टेक्नोलॉजी को यूज करते हुए डीबीटी लगा देना। बंगाल डीबीटी को विरोध करता है, पार्लियामेंट में बंगाल में टीएमसी के लोग विरोध करते हैं। क्यों? कैश देना चाहिए, हम कह रहे हैं कि बैंक खाते में जाना चाहिए। हमने बंगाल में लाखों बहनों की, माताओं की बैंक खाते में कोरोना के जमाने में डेढ़ हजार रुपया मोदी जी ने पैसा भेजा। ममता जी की विरोध है उसमें, हम कैश देना चाहिए। क्यों कैश दें? बैंक खाता क्यों खोला गया है? सीधा बैंक के पैसा उसके खाते में चले जाए, सरकार के पैसा उनके खाते में चले जाए, बैंक दे पहुंचा दे उसको। यह संभव है, इसीलिए प्रधानमंत्री जी की गरीबों के ऊपर इतनी आस्था जमी है। ये एक विषय है। बाकी आप एक विषय कहा कि भाई जो बाहर वाले लोग आएंगे बीजेपी कैसे चलेगा, कोई चिंता के कारण। आज हमारे पास कौन आ रहे हैं? जो सत्ता भोगी तो लोग नहीं आ रहे हैं।
जो परिवर्तन चाहते हैं, जो विकल्प चाहते हैं, वो हमारे पास आते हैं। कैडर उसी का आता है और हम, हमें पूरा भरोसा है। लेफ्ट की क्या मजबूरी रही वो जाने। टीएमसी के पास तो कोई विचार ही नहीं था कभी। एक तो प्रतिक्रिया ही था, रिएक्शनरी ग्रुप था वो। हम एक विचार स्पष्ट रखने वाले पार्टी के लोग हैं। हमारी दो तीन मान्यता सिर्फ है। कल्याणकारी योजना हमारी प्रायोरिटी है। प्रधानमंत्री जी के नेतृत्व की स्वीकृति सबको जो करेगा वो हमारे साथ रहेगा। तीसरी, मेरे मूल विचार जो है, मैं देश की समाज को एक दृष्टि से देखना चाहता हूं, कैसे होना चाहिए समाज, इसमें जिसकी विश्वास है, मेरे पास विचार स्पष्टता होने के कारण उसके उस प्रोसेस में मेरे विचार, मेरे नेतृत्व, मेरे कार्यक्रम, ये तीनों में लोग समाहित होंगे। अनेक अच्छे राजनीतिक कार्यकर्ताओं को अन्य पार्टियों में से भी लाके हमने भरोसा किया, उनको महत्व दिया, अच्छे काम भी कर रहे हैं, उनकी भी कंट्रीब्यूशन बीजेपी के मूवमेंट में है और हम भी उनको संभाल पा रहे हैं, उसमें कोई कंफ्यूजन नहीं होगा।
आपने ये जो दो सवालों के जवाब दिए, आपने कहा कि सत्ता भोगी शुभेंदु अधिकारी कितने सारे पोर्टफोलियो थे 2019 के चुनाव में आपका विरोध कर रहे थे, राजीव बनर्जी चुनाव के कुछ महीने पहले तक सत्ता का भोग कर रहे थे, जितेंद्र तिवारी, अर्जुन सिंह, you know ये सब लोग, मुकुल रॉय तक, मतलब एक वो लंबी फेहरिस्त है जो अलग अलग समय तक सत्ता का भोग कर रहे थे। तो मैं इस चीज़ से तो सहमत नहीं हूँ कि सिर्फ कार्यकर्ता आ रहा है, कई लोग ऐसे हैं जो जिन्होंने पाला बदला है सत्ता का भोग करते करते। मैं दरअसल धर्मेंद्र जी ये जानना चाह रहा था, आपने प्रधानमंत्री की शुरू हुई बहुत सारी कल्याणकारी योजनाओं का जिक्र किया, उन योजनाओं का असर भी है, कई जगह लीकेज भी है रूरल स्तर पर, चाहे वो प्रधानमंत्री आवास योजना हो या शौचालय, जिसमें
अच्छा, राज्य, राज्य के साथ जो हमारी जो व्यवस्था है कि राज्य उसको इम्प्लीमेंट करेगा, वही थोड़ा थोड़ा जगह पर प्रश्न है।
मैं ये समझना चाह रहा था कि ये जो पंचायत के स्तर पर एक पॉलिटिकल क्लास यहाँ डेवलप हो गया है। कल मैं एक टिप्पणीकार के साथ बैठा था, उन्होंने यही कहा, उन्होंने कहा जैसे यूपी में, बिहार में, एमपी में तुम्हें लोग मिलेगा जो बहुत सारा काम करता है, पार्टी का काम भी करता है, फिर कुछ लोग मिलेगा जो पार्टी के काम के इर्द गिर्द और काम करता है। बोले लेकिन यहाँ तो एक बड़ा वर्ग है जिसका रोजगार ही यही है, जिसको वो कहते हैं कि आ, पार्टी गवर्नेंस सिस्टम, इस तरह का एक टर्म दिया था कि पार्टी के जरिए ही सरकार चल रही है। उस क्लास को कैसे ब्रेक करेंगे, क्योंकि सिस्टम तो वैसा ही बना हुआ है ना ऊपर से नीचे तक। मतलब हमें लोगों ने बताया कि एक बिल्डिंग भी बननी है तो उसमें भी तय है कि सीमेंट कहाँ से जाएगा, ये जाएगा, तो हर जगह ये सिस्टम मौजूद है, तो इसको ब्रेक करना तो बड़ा मुश्किल होगा।
नहीं, इसीलिए तो लोग ब्रेक कर रहे हैं, हम नहीं ब्रेक कर रहे हैं, हम तो इंस्ट्रूमेंट है, हम माध्यम हो रहे हैं, हम उसकी विकल्प हो रहे हैं, लेकिन ब्रेक कौन कर रहा है? इसी व्यवस्था को मैं बिल्कुल आपसे सहमत हूं। व्यवस्था सभी के लिए होनी चाहिए, चंद लोगों के लिए नहीं होनी चाहिए। जो आपने कल्चर कहा ना, जिसको लेफ्ट की कल्चर को टीएमसी ने एक्सटेंड किया, व्यवस्था चंद लोगों के लिए बनाओ, चंद लोगों को ही एहसास दिलाओ तुमको हमारी कारण व्यवस्था मिली है, उनमें से कुछ लोगों को उसकी मिडिलमैनशिप का ठेका दिया जाता है, फिर उन चंद लोगों को अपने मत में साथ ले आके वोट जीता जाता है। बहुसंख्यक समाज इसकी बाहर रहता है। इसलिए प्रधानमंत्री जी ने मैंने कहा जो कल्याणकारी योजनाओं को गिनाया, अखिल भारतीय स्तर पे कश्मीर हो या कन्याकुमारी, कच्छ हो या चौबीस परगना की गंगा सागर तक हो या कोहिमा तक, हमने जो कार्यक्रम चलाई, कार्यक्रम में हमने सभी के लिए चलाई, सबके साथ, सबके विकास। सत्ता के काम है चंद लोगों के लिए नहीं, सभी के लिए। जब व्यवस्था सभी के लिए बनेगा, योजना सभी के लिए बनेगी, तब ये बिचौलियों की रोल घटने घटेगा। बिचौलिए क्यों होते हैं? बेरोजगारी होने से कुछ लोग उस काम पे जाना चाहते हैं। आप क्यों ना व्यवस्था करो कि काम सबको मिले। सब, हमारी फिलोसफी में मूल शर्त है सब, सबके साथ, किसी को नहीं छोड़ेंगे, इंक्लूसिव ग्रोथ होगा, सबके विकास होगा, ओवरऑल डेवलपमेंट फॉर ऑल। इसी को दीनदयाल जी ने कहा था कि अंत्योदय, समाज में जो आखिरी पंक्ति की आखिरी व्यक्ति जो खड़ा है उसकी भी कल्याण। महात्मा गांधी जी की ग्राम स्वराज की मूल अर्थनैतिक पद्धति यही था। गांव की इकाई में सबसे जो नीचे तबके के लोग, उसको भी काम के प्रबंधन करना पड़ेगा। इसीलिए मैं पिछले सतहत्तर तिहत्तर सालों में जिन जिन लोगों के हाथ में सत्ता रही, सबने काम किया। उद्देश्य तो सबकी रही, अच्छी भाई अच्छा काम होना चाहिए। लेकिन मैं विशेष करके पूर्वी भारत से जब बैठ के सोचता हूं इस विषय को ना, कभी-कभी सौरभ जी मैं बड़े रोमांचित होता हूं, मेरे रोंगटे खड़े होते हैं कि देश में पहली बार एक प्रधानमंत्री वंचित, ये सब कहां नहीं हुई थी, सब पूर्वी भारत में ज्यादा नहीं हुई थी, चंद लोगों के पास रह गया था। पहला प्रधानमंत्री देश की नरेंद्र मोदी जी जिम्मेदारी संभाले, जिन्होंने पूर्वोदय की कल्पना किया। कार्यक्रम, निवेश, इंफ्रास्ट्रक्चर में निवेश, जिसमें रोजगार बढ़ेगी, कामकाज बढ़ेगी, पूर्वी भारत में जोर दिया गया। प्रधानमंत्री खुद पूर्वी भारत का नेतृत्व करने बनारस तक आए, गुजरात से भी वो प्रतिनिधि चुन के गए और वहां भी रह सकते थे। फ्रंट से लीड करना होता है ना, तो प्रधानमंत्री जी ने सबका फ्रंट से लीड करना शुरू किया।
इसलिए मैं बड़ा स्पष्ट हूँ, हमारी विचार प्रभाव प्रभाव और हमारे नेतृत्व की स्पष्टता उसमें है। व्यवस्था हमको प्रजातंत्र में हमको वोट नहीं देने वाले लोग भी हैं, ठीक है, लेकिन उनका उतना ही अधिकार है सरकार के ऊपर, व्यवस्था के ऊपर, जितना जिन्होंने हमको वोट दिया। बंगाल में क्या किया गया, दोयम दर्जे की व्यवस्था बनाया गया। वोट देने वालों की ज्यादा अधिकार है, वोट नहीं देने वालों के अधिकार नहीं है। यह अंत्योदय नहीं है, यह सबका साथ सबकी विकास नहीं है। प्रधानमंत्री जी संसद की पटल पे कहा है, पहले भी कहा है, अभी भी कह रहे हैं, प्रजातंत्र की यही प्रमुख शर्त है, वोट नहीं देने वालों को भी इतनी ही अधिकार है कल्याणकारी योजनाओं के ऊपर जिन्होंने दिया। तो कॉन्फ्लिक्ट नहीं होगा, समावेशी समाज बनेगी।
आ, बंगाल से थोड़ा देश की तरफ चलते हैं। यहाँ पर जब हम लोग शुरुआती दौर में आए चुनाव कवरेज के लिए तो आपके मंत्रालय से जुड़ा एक मसला भी हमें दिखा। हमने टीएमसी की कुछ एक रैलियों में देखा कि सिलेंडर का एक रेप्लिका बना के उन्होंने ग्राउंड पे लगाया हुआ था। फिर वो तस्वीरें भी हमारे सामने थीं जिसमें एक तरफ प्रधानमंत्री रैली कर रहे हैं और दूसरा उसके बरक्स पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी वो सिलेंडर की प्रतिकृति के साथ कर रही है। उज्ज्वला योजना आपकी इमेज बिल्डिंग, आपकी सत्ता वापसी या आपका जो सोशल वेलफेयर का कंसेप्ट है उसमें एक प्रमुख चीज़ मानी जाती है और वो आपके मंत्रालय से सीधे जुड़ी भी है। गैस सिलेंडर के दामों को लेकर मंत्री जी का क्या कहना है?
अभी तो घटना शुरू हुआ है। मैंने कहा था तीन महीना पहले लोगों ने मेरे को बेतुकी बात कह रहा है।
मीम बनाए थे आपके बयान पे
ठीक है, वो प्रजातंत्र में तो इतना मेरे को कौन लोग जानते थे, उस कारण मेरे को भी थोड़ा लोग जान गए ये भी कोई है। मैं उनका, हाँ मैंने कहा था तो जिनकी, मैं तो इस विभाग को प्रधानमंत्री जी की आशीर्वाद से, उनकी निर्देश के कारण मैं पिछले लगभग सात साल से इस विभाग के काम कर रहा हूँ।
सर्दियों में।
मेरा जो समझ बनी, हमने जो स्टडी किया, दुनिया को अनुध्यान किया, विंटर्स में हीटिंग ट्रीटमेंट ज़्यादा लगती है, उसके लिए एलपीजी की खपत बढ़ जाती है। उन दिनों में अंतर्राष्ट्रीय बाजार में एलपीजी की दाम, पेट्रोलियम प्रोडक्ट की दाम बढ़ जाता है। जैसे ही गर्मी धीरे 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 बढ़ती है और ठंडा घटती है, एलपीजी के दामों में कटौती होती है। उतना ही विषय मैंने कहा था, और ये मैं को, कोई नया विषय नहीं कहा था, ये जो पिछले अनेकों सालों से जो मार्केट ट्रेंड समझ हुई मैंने उनको कहा था, जो अभी हो रहा है। अभी धीरे धीरे पेट्रोलियम प्राइस विशेष करके विंटर्स खत्म होने के कगार पे आया है। वेस्टर्न कंट्रीज में, अमेरिका में, विश्व के अनेक हिस्से में, उसके कारण एलपीजी की डिमांड थोड़ा प्रेशर घटने के कारण उसके मूल्य में कटौती हुई है और इससे भी कटौती दिखा है। मूलतः एक बात सौरभ जी, हमको ये समझना पड़ेगा, इसमें कोई अपोलोजेटिक मैं नहीं हूं और कोई छुपाने वाला भी इसे भी नहीं है।
भारत में एक समय में था गैस की कूपन एमपी बांटता था।
जी।
आज एलपीजी जब प्रधानमंत्री जी जिम्मेदारी संभाले तब ये कूपन उपन बांट बूंटाने के बाद तेरह करोड़ लोगों के घर में लगभग तीस करोड़ घर भारत में है, थर्टी करोड़, चार चार लोग हो तो तीन सौ, एक सौ बीस तीस करोड़ लोग हैं आबादी। तेरह करोड़ लोगों के घर में एलपीजी थी, जो आज बढ़ के उनतीस करोड़ माने लगभग सौ प्रतिशत की ओर हम एलपीजी पहुंच चुके हैं। सबके लिए हमने किया, विशेष करके गरीब तबकों को हमने आठ करोड़, अभी अभी प्रधानमंत्री जी ने एक और करोड़ की, की अनुमति दिया है। नौ करोड़ लोगों के घर में मुफ्त में एलपीजी कनेक्शन दिया जाएगा, दे दिया गया है। लेकिन हमारी आवश्यकता जितनी है उसकी पूर्ति हमको बाहर से लेके करना पड़ता है। पेट्रोलियम प्रोडक्ट को हमको इंपोर्ट करना पड़ता है। ये अंतर्राष्ट्रीय बाजार में जैसे जैसे मूल्य के ऊपर नीचे होता है उसके प्रभाव हमारे ऊपर आती है। ये प्राइस फ्लक्चुएशन के एक प्रमुख कारण है। इन दिनों में कोरोना के उपरांत जो डिमांड टूट चुकी थी थोड़ा बढ़ी, लेकिन उत्पादनकारी देश उस हिसाब से बढ़ाए नहीं उत्पादन। एक झगड़ा हमारी ओपेक के साथ चल रही है, कूटनीतिक दबाव हम भी बना रहे हैं कि ऐसे नहीं कर सकते आप, हम उत्पादनकारी देश है, आपको सत्तर डॉलर चाहिए, मेरे को पचास डॉलर चाहिए, बीचों बीच करना पड़ेगा, आप ऐसे मोनोपोली नहीं कर सकते हो। वो भी थोड़ा ओपेक ने पहली बार थोड़ा नमी दिखाई है, उत्पादन बढ़ाना शुरू करेंगे मई महीने में आश्योर किया है। दूसरी ओर हम उसमें से कुछ पेट्रोलियम प्रोडक्ट के ऊपर देश में दो प्रकार के टैक्स लगते हैं, केंद्र भी लगाती है, राज्य भी लगाती है। केंद्र राज्य में जो टैक्स के अगर एक्चुअल बंटवारा हम करेंगे, अगर टैक्स दस रुपया की लगती है उदाहरणतः, तो साठ पैंसठ पैसे रुपया की टैक्स, छः ने छः साढ़े छः रुपया की टैक्स राज्य को आ जाती है, सीधा राज्य आदाय करता है और केंद्र आदाय करके राज्यों को भेज देता है स्टेट शेयर के नाते।
छह साढ़े छह।
आफ्टर ऑल इस समय में कोरोना के उपरांत विकास के काम, रास्ते, रेलवे लाइन, प्रोजेक्ट्स नहीं बनेंगे तो सामान्य लोगों को रोजगार कहां से आएंगे, तनख्वाह कहां से दिया जाएगा, स्वास्थ्य सेवा में खर्चा कैसे किया जाएगा। कोरोना की टीका के ऊपर प्रधानमंत्री जी ने पैंतीस हजार करोड़ रुपया खर्चा करने की प्लान किया है। ये सारे विकास, स्वास्थ्य, शिक्षा, पेयजल, ये सारे कामों के लिए, कल्याणकारी कामों के लिए व्यवस्था चाहिए, राज्यों को भी व्यवस्था चाहिए। ये हमारी स्थिति है, हम उसमें से कोई छुपाए नहीं लोगों को। अभी तो हमारी दबाव के कारण, प्रधानमंत्री जी के हस्तक्षेप के कारण इंटरनेशनल प्राइस घटना शुरू हुआ है, उसके सीधा सीधा लाभ हम ग्राहकों को पहुंचा भी दिए हैं।
मंत्री जी, मैं आपकी तमाम बातों से सहमत होना चाहता हूँ, लेकिन फिर मेरे सामने एक दूसरा आख्यान आता है। जब 2014 के पहले आप लोग विपक्ष में थे केंद्र के स्तर पर, तो गुजरात के मुख्यमंत्री उस समय के नरेंद्र मोदी जी और आपकी पार्टी के तमाम बड़े नेता पेट्रोल और डीजल और एलपीजी के बढ़ते दामों को लेकर प्रदर्शन करते थे। एक बड़ा कैची स्लोगन था। अभी देखिए आईपीएल शुरू हुआ है, 2014 के आईपीएल में ब्रेक के दौरान वो आता था, बहुत हुई महंगाई की मार, अब की बार मोदी सरकार, इस तरह के आते थे। कमेंटेटर्स का ये पूछना है कि जब आपने सीधे सीधे इंटरनेशनल प्राइस के साथ कनेक्ट कर दिया और जब इंटरनेशनल प्राइस क्रूड ऑयल का घटा तो आपने टैक्सेशन बढ़ा दिया ताकि उतना ही रहे, ऐसा नहीं कि आपने रेट बढ़ा दिया, तो तब तो आपने खूब कमा लिया। अब जब इंटरनेशनल प्राइस बढ़ रहा है तो उस परिमाण में आपने टैक्सेशन नहीं घटाया और इस वजह से पेट्रोल के डीजल के दाम जो एक पचास साठ सत्तर के स्लैब में रहते थे वो अस्सी और नब्बे के स्लैब में चले गए हैं। तो या तो सरकार ये कहे कि भाई ये हमारे लिए सबसे बड़ा वित्तीय सोर्स है, इसलिए आपको महंगाई का वार यहाँ पर झेलना पड़ेगा, क्योंकि जब डीजल का दाम बढ़ता है तो वो सिर्फ वो खेती पे भी दिखता है, आपको सिंचाई करनी है वहाँ भी दिख रहा है, वो आपकी सब्जियों के ट्रांसपोर्टेशन में भी दिख रहा है, वो कई जगह रिफ्लेक्ट होता है।
सौरभ जी, मैं अर्थशास्त्री नहीं हूँ, मैं पढ़ाई भी नहीं किया, मैं तो समाजशास्त्र का विद्यार्थी हूँ, लेकिन जितना अर्थनीति की सामान्य ज्ञान मैंने रखा है, महंगाई की मार मुद्रास्फीति से जुड़ती है। और मैं जिम्मेवारी के साथ कहना चाहूंगा, इन दिनों में पिछले कई दशकों की तुलना अगर आप करोगे तो इस प्रकार की चैलेंजिंग पीरियड में भी इन्फ्लेशन, मुद्रास्फीति एकदम नियंत्रण में है। ठीक है, प्राइस 80 रुपया हो गया है, 90 रुपया की रेंज पे चला गया, उसमें से दो मत नहीं है, लेकिन जो मूल विषय उसके आउटपुट, अगर महंगाई दाम बढ़ता है तो मुद्रास्फीति बढ़ती, महंगाई का बोझ आता है, जो अर्थनीतिज्ञ विशेषज्ञ तथ्य दिखाते वैसा दिखती नहीं है। एक दूसरी, हमने उसको स्वीकार किया है। मैंने आपने जो कहा कि, कि क्या ये आपका टैक्स विकास के कामों के लिए सरकार के एक वित्तीय सोर्स है, हाँ ही है। हमने तो आपको कहा ही है कि पैंतीस हजार करोड़ रुपया के टीका के ऊपर खर्चा हमको पहले कभी नहीं था, अभी करना पड़ रहा है। निजी निवेश, प्राइवेट सेक्टर की इन्वेस्टमेंट घट गया है। अभी अगर हम प्रोजेक्ट्स नहीं चलाएंगे, दो हजार बीस इक्कीस और इक्कीस बाईस, ये दो की बजट की अगर हम कॉन्ट्रास्ट स्टडी करेंगे, कंपैरिजन स्टडी करेंगे, पिछले साल से इस साल हमने 43% कैपेक्स ज्यादा खर्चा करने की प्रोविजन किया है।
जबकि अन्य सोर्सेस की टैक्स कारोबार लॉकडाउन के कारण घटा, बंद हुआ, खर्चे घटे नहीं, खर्चे बढ़े। इसलिए हमने कोई समाज के सामने कोई छुपा के नहीं किया है। और जब आप थोड़ा कष्ट की निर्णय भी आप समाज को बता के करते हो, और मैं आपकी बात से सहमत हूं, हाँ यही है, आप सही एनालिसिस किया कि आफ्टर ऑल गरीबों की जेब में पैसा पहुंचाएंगे कि नहीं पहुंचाएंगे, चिकित्सा की चिंता करना पड़ेगा कि नहीं करना पड़ेगा, ये काम किया है। बाकी रहा आपने चौदह की पहले का आपने अच्छा याद दिलाया। मैं जब इस काम को संभाला, इस विषय को समझना शुरू किया, मेरे को विशेषज्ञ लोग हमारे विभाग में ये बताए कि मैंने यही प्रश्न पूछा है, यार उस समय में क्या था, अभी का क्या है। उस समय में हमको बताया गया कि यूपीए के समय में सरकार ने कंपनियों को कहा कि आप बॉन्ड रिलीज करो, oil bond रिलीज कर दो, यानी आप उधार ले लो बाजार से, बाद में जो होगा होगा देखा जाएगा। ऋणं कुर्त्यं घृतं पिबेत जावत जीवन सुखी भवेत। ये मित्र मित्रों की फिलोसफी रहा, हमने कोई बॉन्ड की सहारा नहीं लिया। घर में कभी दिक्कत आती है तो घर में सब बैठ के तय करते हैं कि खर्चा घटाना है, सेविंग करना है, कर्जा करके नहीं खन चलना है कष्ट के समय में। उन्होंने, उनको पता था 2010-11 के बाद उनको पता था कि सत्ता में आने का कोई संभावना ही नहीं, जिस प्रकार की देश की मिजाज बन गया है, इसीलिए उन्होंने oil bond की बोझ कंपनियों पे छोड़ के गया, जिसकी खर्चा सालाना कंपनियों को अभी भी करना पड़ रहा है। इसलिए यह नहीं है कि वो कैसे संभाले थे, आप कैसे नहीं संभाल पा रहे हो। वो झूठ बोले थे, दिवालिया करके गए थे, हमने झूठ नहीं बोला, हमने इन्फ्लेशन को संभाले रखा, कोई बोझ एडिशनल नहीं किया, टैक्स थोड़ा लिया, विकास के काम के लिए।
अभी oil bond पर क्या स्थिति है इन कंपनियों की?
हम उनकी बोझ को इंटरेस्ट दे रहे हैं, हर एक साल इंटरेस्ट दे रहे हैं, हजारों करोड़ रुपए की इंटरेस्ट देना पड़ रहा है हमको।
एक आपके मंत्रालय से जुड़ा और सवाल है जो हमें इलेक्शन फील्ड पे सुनाई दिया, एक पॉलिटिकल नारे की शक्ल में, जिसमें विपक्षी ये कहते हैं कि देखिए साहब, ये तो ये सरकार सब बेच रही है। वो उस ज्यामिति में नहीं फंसते हैं कि विनिवेश सरकार कहाँ चलाए कहाँ नहीं चलाए। वो कहते हैं कि आप ये रेल बेच रहे हैं, पेट्रोल कंपनियां बेच रहे हैं, ये वो। देश की जनता जो आपको The Lallantop के ज़रिए देख रही है, वो ये जानना चाहेगी इन तमाम राजनीतिक इल्ज़ामों के बीच कि ऑयल कंपनियों को लेकर सरकार की एक दीर्घकालिक पॉलिसी क्या है, कि आप पूरी तरह से उस बिजनेस से बाहर आना चाहते हैं, सिर्फ एक रेगुलेटर के तौर पर रहना चाहते हैं या क्या?
नहीं नहीं, दोनों बात नहीं है।
कुछ विभागों को तो रेगुलेटर की भूमिका में रहनी चाहिए। जैसे मैं स्टील की विभाग का भी काम देखता हूँ, मेरे को लगता है कि स्टील में हम हम रहेंगे, सरकार स्टील के क्षेत्र में है, सेल हमारा बड़ा विश्वसनीय कंपनी है, लेकिन धीरे धीरे वो रेगुलेटर की मोड पे चला गया, लेकिन पेट्रोलियम में ऐसे नहीं होगा। आज विश्व की तीसरे नंबर की एनर्जी कंज्यूमर भारत है। भारत आने वाले दस साल के बाद एक नंबर की एनर्जी कंज्यूमर बनेगा दुनिया की। उस समय में पिछले दिनों में हमारे देश में एनर्जी सिक्योर करने के लिए, एनर्जी सिक्योरिटी बढ़ाने के लिए सरकार की बड़ी भूमिका रही है। सरकार कंसोलिडेशन कर रही है, कुछ कंपनियां सरकार के नियंत्रण में रहेगा, सरकार उसको चलाएगी। स्ट्रैटेजिक सेक्टर सरकार ने घोषणा किया है, सरकारी कंपनियां यहाँ रहेंगे, ईएनपी में रहेंगे, मार्केटिंग में रहेंगे, रिफाइनरी में रहेंगे, गैस पे रहेंगे रहेंगे। लेकिन कुछ सेक्शन को, कुछ कंपनियों को हम मोनिटाइज करेंगे, बेचेंगे नहीं, उसको मोनिटाइज करके सरकार और ग्रोथ करेगी, डेवलपमेंट की ग्रोथ करेगी, सेक्टर की ग्रोथ करेगी। मैं बताता हूं आपको, लल सौरभ जी आप आते हो कानपुर से, पूरा पूर्वी भारत में, पूर्वी भारत में गैस की पाइपलाइन के किलोमीटर नहीं था। फूलपुर से नीचे इलाहाबाद, बनारस, गोरखपुर, पटना, समूचा बिहार, झारखंड, बंगाल, उड़ीसा, छत्तीसगढ़, महाराष्ट्र की विदर्भ वाले का गैस पाइपलाइन नहीं था। बनना चाहिए कि नहीं बनना चाहिए? क्या वहां कोई अभी निजी कंपनी बनाएगा क्या? नहीं बनाएगा, सरकार को बनाना पड़ेगा, सरकार बनाएगी। हमने प्रधानमंत्री ऊर्जा गंगा पे पाइपलाइन फूलपुर से लेके बंगाल की खाड़ी तक, हल्दिया और पारादीप तक बनाया लाइन, धामरा तक लाइन बनाया। पहली बार इंद्रधनुष पाइपलाइन योजना में सिलीगुड़ी से लेके नॉर्थ ईस्ट की सातों राज्य और सिक्किम आठवां राज्य को गैस पाइपलाइन डलवा रहे हैं। ये सरकारी कंपनियां करेंगे। लेकिन क्या टर्मिनल में हम प्राइवेट सेक्टर को आने में क्या आपत्ति है? वहां सरकार क्यों, अगर प्राइवेट सेक्टर उसको उस गैस पाइपलाइन पे गैस बाहर से ले आके सस्ता दरों में कंज्यूमर को सस्ता दरों में देने के लिए कोई टर्मिनल लगाना चाहता है, हम क्यों उनको मना करेंगे? सिटी गैस डिस्ट्रीब्यूशन, जब मोदी जी जिम्मेवारी संभाले तब देश की सौ से कम जिले में पाइप से गैस जिला जिला में पहुंचे व्यवस्था था। अभी 405 जिले तक हम पहुंच गए और इस सरकार की अंदर हम उसको 500 जिला तक ले जाएंगे। उसमें निजी सेक्टर को क्यों हम अनुमति ना दें? हमको किस किस सेक्टर पे, पेट्रोकेमिकल सेक्टर हमारी डबल डिजिट ग्रोथ पे है, सरकार के पैसा हम पेट्रोकेमिकल की इंडस्ट्री लगाने में क्यों खर्चा करें, हम क्यों निजी निवेश को उस प्रोत्साहित ना करें? ये दोनों की एक मिक्स बास्केट बनानी पड़ेगी। मैं आपको एक बड़ा, मैं कहा ना, मैं इकोनॉमिक्स की विद्यार्थी हूँ, लेकिन मेरे को दो मॉडल बड़े समझने के लिए बड़ा अच्छा लगता है। आज एविएशन इंडस्ट्री खुली, भारत की हवाई चप्पल पहनने वाले लोग हवाई जहाज में बैठ पा रहे हैं। क्यों? तीन हजार चार हजार रुपया की टिकट बन गया। तीस चालीस हजार रुपया की टिकट अभी तीन चार हजार में आ गया। निवेश हुई, खुलापन आई, कंपटीशन बढ़ी, ग्राहक फायदे में रहा। बीस साल पहले सौरभ जी, जब आप जेएनयू आए होंगे तब अगर पहली बार आपने मोबाइल लिया होगा या किसी दोस्त का मोबाइल पास में देखा होगा, पर मिनट पर यूनिट अठारह से बीस रुपया होती थी। अभी फ्री टॉक टाइम की बात होती है, डाटा कितना कौन यूज करेगा, कौन कितना फ्री देगा, उसकी बात होती है। क्यों? कंपटीशन आई, निजी निवेश आया। इसलिए स्ट्रैटेजिक तरीके से सिद्धांततः सरकार को व्यवसाय में नहीं रहनी चाहिए। सरकार कल्याण में, ढांचा बनाने में, इंफ्रास्ट्रक्चर में, लॉ एंड ऑर्डर में, विदेश नीति में, डिफेंस में सरकार की भूमिका रहनी चाहिए। जितने, हाँ, मोनोपोली नहीं होनी चाहिए, लूटपाट नहीं होनी चाहिए, इसकी सरकार के ऊपर रेगुलेटर, आपने कहा रेगुलेटर की भूमिका रहनी चाहिए। और मैं तो मानता हूं बाजार व्यवस्था की एक अच्छी बात है, निवेश करवाओ, सुविधा दो, कंपटीशन होने से कमोडिटी सस्ता होगा। हुई है, एयरलाइंस में हुई है, कंज्यूमर वेल गुड्स में कई चीजों में हुई है। इसको भारत से बनाने का इकोसिस्टम बनाओ तो रोजगार बढ़ेगी, आत्मनिर्भरता बढ़ेगी, और भारत में सस्ता बनेगी तो विदेश में भी उसको हम बिक्री कर पाएंगे, एक्सपोर्ट बढ़ेगा, हमारी अर्थनीति मजबूत होगा। इसलिए इस सारे चीजों में जो पुराने नैरेटिव में, और सबने किया है जी, जो जो सब कहते हैं ना, उन्हीं के राज्यों को, उनके राज्य की शासित सरकारों को देखिए, राजनीतिक दिवालियापन के कारण कोई कुछ भी कह दे, इसलिए लोग उनको पसंद नहीं करते हैं। सारे राज्यों ने सरकार क्यों ट्रांसपोर्टेशन चलाएगी, नौजवान को दीजिए वो चलाएगा। सरकार क्यों होटल चलाएगा, निजी क्षेत्र चलाए, नए लोग चलाए। Government has no business to be in the business. हाँ, सरकार मोनोपोली ना बढ़े, ग्राहकों के ऊपर अत्याचार ना हो, अव्यवस्था ना हो, इसी विषय पर निगरानी रखनी चाहिए। हमने रखा, देखो कितने हाउसिंग सेक्टर बना, घर बनाने वाले ग्राहकों को ठगे। एक समय ऐसे ही था, रियल एस्टेट कानून बना, रेगुलेटर की भूमिका को मजबूती किया गया, लोगों को ठगना बंद होगा। सरकार कहां तक जाए, सरकार क्या करे, सारा चीज सरकार करे, इसके अर्थ आप आपकी वेल्थ क्रिएटर पे भरोसा नहीं कर रहे हो और विशेष करके नौजवानों पे भरोसा नहीं कर रहे हो। मैं आपको एक अंत में एक उदाहरण देना चाहूंगा।
जी।
आप ही के राज्य के एक नौजवान है, विजय शेखर शर्मा,
पीटीएम
पीटीएम वाले। क्या खड़ा किया है साहब, देखो, यह भारत की उद्यमिता की पराकाष्ठा है। पिताजी सामान्य कोई नौकरी में थे, दिल्ली इंजीनियरिंग कॉलेज में नौजवान ने पढ़ाई किया, कल्पता रही, कल्पता रही, आज एक नया साम्राज्य खड़ा हुआ। सौरभ जी, आज कम्युनिकेशन को आपने क्या किया? हम कई सालों से The Lallantop दिखते हैं, पहले लोगों को लगा है क्या भाई ये चीज क्या है, कोई देसी टाइप का चीज है, गांव देहात की कोई चीज है, है क्या चीज? आज आप खुद क्या है? हमें हमारी देश की नौजवानों पे, टेक्नोलॉजी पे, नए उद्यमिता पे, इनोवेशन पे, क्रिएटिविटी पे भरोसा करना पड़ेगा। सरकार खुद उसको नहीं चलाए, खुद सरकार The Lallantop नहीं चलाए, सरकार पेटीएम ना चलाए, सरकार पेटीएम और The Lallantop चलाने वालों को प्रोत्साहित करे, भरोसा करे, उनके कामों में दखलंदाजी ना करे। ये, ये सरकार की जिम्मेवारी है, ये हम कर रहे हैं।
आ, समय का अभाव है, लेकिन एक सवाल मैं फिर भी पूछना चाहता हूँ। बीजेपी की चुनावी सफलता सबके सामने है, सरकार की सफलताओं और असफलताओं पे लगातार बात होती रहती है। एक ओडिशा का दुर्ग विधानसभा के स्तर पर आप अभी तक नहीं भेद पाए हैं। आपने 2014 में भी कमर कसी, लेकिन तब लोकसभा में एक सीट आई थी। 19 में लोकसभा की सीटें आपकी बढ़ी, दहाई में नहीं जा पाए पर बढ़ी छः सात सीटें। विधानसभा में लेकिन वैसा मोमेंटम अभी भी नज़र नहीं आ रहा है। एक एक कल्ट ऑफ नवीन पटनायक कह लीजिए, myth of Naveen Patnaik, continuity of Naveen Patnaik वहाँ पर नज़र आती है। और ये वही नवीन पटनायक हैं जिन्होंने राजनीति का बिल्कुल शुरुआती का कहरा एनडीए में रहते हुए सीखा। और जो भी उन पर बायोग्राफीज लिखी जाती हैं, पॉलिटिकल कमेंट्रीज में बताया जाता है कि how people like Pramod Mahajan took great interest कि नवीन खड़े हों, एक रीजनल आइडेंटिटी बिल्ड हो। और बाद में पार्टी को ये लगता भी रहा होगा शायद कि उनको एकोमोडेट कर लिया जाएगा, but he developed on his own.
आप उसी राज्य से आते हैं, कैबिनेट मंत्री हैं और बहुत ही सपाट राजनीतिक लहजे में कहें तो ओडिशा में भाजपा का सबसे बड़ा चेहरा है। लोग ये भी कहते हैं कि सत्ता में आएंगे तो आप मुख्यमंत्री होंगे। आप, मुझे पता है वही कहेंगे कि मैं सामान्य कार्यकर्ता हूँ, लेकिन एक पॉलिटिकल स्टूडेंट के तौर पर आप नवीन पटनायक के राइज और कंटिन्यूटी को कैसे देखते हैं, क्या वजह रही?
चलिए, वो एक प्रयोग है, लेकिन सारे प्रयोगों की अपने अपने समय सीमा रहती है सारे चीजों की, जिसमें विशेष करके कोई वैचारिक फाउंडेशन ना रहे। क्यों हम ये सब कर रहे हैं? भारत की पिछले तिहत्तर साल की आज़ादी के उपरांत ऐसे कई मॉडल्स सामने आए हैं। क्यों हम सत्ता में हैं, क्यों सत्ता में आनी चाहिए? ये कोई जरूरी नहीं, उसके लिए कोई राष्ट्रीय पार्टी होना चाहिए या कोई स्थानीय पार्टी ही नहीं कर सकता, ऐसा नहीं है। लेकिन जब लक्ष्य स्पष्ट होता है तब कल्याणकारी योजनाएं बनती हैं और लोक कल्याण होता है। सत्ता में बने रहना, लंबे समय तक बने रहना, यहाँ तो एक राज्य में हम जहाँ खड़े हैं, जहाँ तो वामवादी चौंतीस साल रहे, अभी तो दूरबीन लेके ढूंढना पड़ता है कि कहाँ गए भाई, और बहुत पुराने दिन नहीं, दस साल पहले की बात है। ये कॉल टूल कुछ नहीं होता है। मैं उड़ीसा को मानता हूं, उड़ीसा एक अपार संभावना के राज्य है। महाप्रभु जगन्नाथ जी के आशीर्वाद से और प्रकृति माता के आशीर्वाद से शायद भारत की एक ही राज्य होगा जहां सब कुछ है। उपजाऊ जमीन है, संसाधन है, खेती है, मेहनती लोग हैं, ईमानदार लोग हैं, समुद्र तट है, पानी है, शिक्षा की स्तर अच्छा है। लेकिन कभी-कभी इतिहास को पढ़ने में एक-एक समाज थोड़ा जड़ता में जाती है, उस जड़ता को समाज खुद तोड़ती है। उड़ीसा करवट ले रही है, उड़ीसा में परिवर्तन अवश्यंभावी है, वो दिन दूर नहीं है। वहां भी एक का स्पष्ट रोड मैप हम लोग बना के काम कर देंगे।
आ, मंत्री जी, मेरा सवाल था कि बीजू जनता दल की लगातार की जो चुनावी सफलता है उसकी वजह आप क्या मानते हैं?
देखिए, उनके कुछ मॉडल है, उसमें उन्होंने को मैं इसलिए इस विषय को थोड़ा आगे करना चाहा। यहाँ तो चौंतीस साल लेफ्ट भी था, उस, उसको वजह क्या ढूंढेंगे भी हम लोग, और वजह का अर्थ क्या रहा, लंबा समय रहने के अर्थ भी क्या रहा? अगर वहां रोजगारी ना हो, आप जानते हैं उड़ीसा में क्या स्थिति है? उड़ीसा में आठ लाख बच्चे प्रति साल जन्म होते हैं, आबादी की दो परसेंट ग्रोथ है एनुअली, आठ लाख होते हैं।
और मैंने एक स्टैटिस्टिक्स राज्य सरकार के स्वास्थ्य विभाग के एनालिसिस को मैं कोट कर रहा हूं, मैं कोई थर्ड पार्टी या एक पॉलिटिकल एंगल से नहीं कह रहा हूं। मैंने वहां के माननीय मुख्यमंत्री जी को कभी मिला तो इसको कहा कि साहब ये और आप और हम लोगों की जिम्मेवारी बनती है, ये स्थिति को बदलना पड़ेगा। उड़ीसा में 30 में से 25 जिले में कम उम्र की 15 साल के नीचे बच्चों की स्वास्थ्य खराब है, स्टार्वेशन नहीं है लेकिन न्यूट्रिशन नहीं है, कुपोषण है। उस व्यक्ति की जो बच्चे की जो ग्रोथ के लिए जो व्यवस्था होनी चाहिए, क्या बीस बाईस साल की सत्ता में रहने के बाद अगर आबादी की नई पीढ़ी 21वीं सदी में कुपोषण की शिकार हो, वो क्या ट्रैक रिकॉर्ड, क्या सफलता, क्या नैरेटिव। भगवान उनको मदद करे। ये कुछ नहीं होता है। प्रजा देश बड़ा होता है सौरभ जी, लंबा चलना पड़ता है, दृष्टि लंबा होनी चाहिए। हम तो पड़ोस में देखे ऐसे अपराजय थे लेफ्ट वाले, यहाँ कहाँ गए अभी वो? और उस अच्छा ठीक है होंगे कहीं, लेकिन वो रहने की फायदा क्या हुआ अगर लोगों की, सामान्य लोगों की जिंदगी में विकास नहीं हुई, सम्मान की जिंदगी नहीं मिली। उड़ीसा में पर कैपिटा इनकम है लगभग 1 लाख रुपया। अगर उस उसको गहराई से आप दिखोगे, गहराई से आप दिखोगे तो आपको मिलेगा 70-80% लोगों की पर कैपिटा इनकम 20-25 हजार की रेंज में है। 20% लोगों की पर कैपिटा इनकम इतनी ज्यादा है कि वो एवरेज करके 1 लाख कर देता है। उड़ीसा के एक्सपोर्ट को आप देखोगे एक बड़ा अच्छा होगा, भाई उड़ीसा से एक्सपोर्ट इतनी होती है, क्या एक्सपोर्ट होती है? उड़ीसा से मिनरल रिसोर्स एक्सपोर्ट होती है। उड़ीसा की मिनरल रिसोर्स एक्सपोर्ट विदेश होता है, बाहर की राज्यों को जाता है, लोहा बनता है बाजार में, उड़ीसा की बाजार में फिर उस लोहा की चीज बिक्री होने आती है। उड़ीसा में क्यों नहीं वैल्यू एडिशन हो सकता है? उड़ीसा से क्यों लोहा और वैल्यू एडेड चीज बन के विदेश को ना जाके यहां रोजगार और अर्थनीति मजबूत क्यों नहीं हो सकता है? इसी को शासन कहना चाहिए, इसी को दृष्टि कहनी चाहिए। ये दूर दिन दूर नहीं, इसलिए क्यों रहे लोगों ने निर्णय किया, इसलिए रहे लोग। ऐसे क्यों निर्णय किया? हमारी मेहनत कम थी, हम समझा नहीं पाए। और प्रजातंत्र में सौरभ जी तरीका क्या है, समझाना ही पड़ेगा लोगों को। आजादी क्यों 1900 में नहीं आया, 1947 क्यों हुआ? लड़ाई है, मुगलों की 500 साल शासन रही, लड़ना पड़ा।
शिवाजी बनना पड़ा, पृथ्वीराज चौहान बनना पड़ा, लक्ष्मीबाई उसमें आए, अंग्रेज के खिलाफ हम लड़े, महात्मा जी के नाम पे नेता, नेतृत्व पे लड़े, नेताजी के नेतृत्व पे लड़े, हरे कृष्ण महताब जी के नेतृत्व पे लड़े। समय लगा, लड़ेंगे। हमारे राज्य को नियति की योजना है, हम एक नंबर राज्य बनाएंगे। मैं जब मैं कहता हूं हम नहीं है, समाज बनाएगा। परिवर्तन अवश्यंभावी है,
चलिए, परिवर्तन जनता के स्तर पर, नेताओं के स्तर पर, बयानों के स्तर पर, नीतियों के स्तर पर, उसको डॉक्यूमेंट करने के लिए The Lallantop लगातार ज़मीन पर उतरता रहता है। आपने dharmendra pradhan जी के तमाम दावे सुने, बातें सुनी। इस पूरी बातचीत के बारे में आपकी जो भी राय हो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। और एक आखिरी चीज़, प्लीज़ स्टे सेफ, वैक्सीनेशन हुआ हो या ना हुआ हो, मास्क ज़रूर लगाइए। मंत्री जी, आपने मास्क लगा रखा है, लेकिन आपकी पार्टी के तमाम कद्दावर नेता, इतनी बड़ी-बड़ी रैलियां हो रही हैं, मास्क दिखते ही नहीं कहीं।
सब लगानी चाहिए। अभी तो फिर देखो जो थोड़ा सबको और संभालने की आवश्यकता है। मैं भी निवेदन करना चाहूँगा सभी मित्रों को देश में कि मास्क लगानी चाहिए। छोटी सी छोटी सी सावधानीता, छोटी सी लाइफस्टाइल में उसको बना लेनी चाहिए। सुबह जैसे हम कपड़े पहनते हैं ऐसे मास्क पहन के ही निकलना चाहिए। सार्वजनिक स्थान पर रहते हुए तो निश्चित रूप में जैसे हम दोनों बात कर रहे हैं, मास्क तो लगानी चाहिए। अभी तो और उसका आवश्यकता बढ़ गया, सबको लगानी चाहिए।
और ये बात आप अपनी पार्टी के नेताओं से भी कहेंगे।
सभी को, समाज के सभी घटकों को मैं निवेदन करूंगा। मैं तो लगाता हूं, शुरू से ही लगाता हूं और अभी भी लगानी चाहिए।
देखते रहिए The Lallantop और अपनी प्रतिक्रियाओं से हमें समृद्ध करते रहिए। शुक्रिया।